केंद्र की मोदी सरकार नौ साल पूरे कर चुनावी वर्ष में प्रवेश कर चुकी है। ऐसे में BJP नेता सरकार की उपलब्धियों को गिनाने के लिए क्षेत्र में निकल पड़े हैं। इस दौरान वे लोकसभा चुनाव को भी साध रहे हैं। इसी कड़ी में बिहार भाजपा के वरिष्ठ नेता नंदकिशोर यादव सिवान पहुँचे। भाजपा कार्यालय पर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सरकार, केंद्र सरकार की उपलब्धियों और योजनाओं को गिनाया। वहीं इन योजनाओं में जो कमी रह गई है, उसके लिए उन्होंने बिहार सरकार को दोषी ठहराया। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं में भी बिहार सरकार भ्रष्टाचार कर रही है। नंद किशोर यादव ने कहा कि मोदी सरकार हर मोर्चे पर सफल रही है। उन्होंने बताया कि देश में 80 करोड़ लोगों को खाद्य सुरक्षा के तहत लाभ मिल रहा है। सरकार ने अब तक 1121 लाख मीट्रिक टन से अधिक खाद्यान्न वितरित की है। उन्होंने कहा कि सरकार ने तीन करोड़ आवास बनाए हैं। वहीं 9 करोड़ 6 लाख से ज़्यादा परिवारों को उज्ज्वला कनेक्शन दिया है। वहीं 10 करोड़ परिवार को आयुष्मान कार्ड दिया। इसके अलावा BJP नेता पार्टी के उन पुराने कार्यकर्ताओं से विशेष तौर से मिल रहे हैं जो चुनाव में अहम भूमिका निभाते हैं। इन कार्यकर्ताओं से पार्टी नेता टिप्स भी ले रहे हैं। उसके अलावा उन्हें पार्टी की नई रणनीति भी समझा रहे हैं। नंदकिशोर यादव ने कहा कि कांग्रेस के शासन में भ्रष्टाचार चरम पर था। खुद राजीव गांधी ने कहा था कि दिल्ली से एक रुपया चलता है तो उसका पंद्रह पैसा ही लाभुक तक पहुँच पाता है, बाकी पचासी पैसे भ्रष्टाचार के भेंट चढ़ जाते हैं। लेकिन नरेंद्र मोदी की सरकार योजना का शत प्रतिशत लाभ लाभुकों के पास पहुँच रही है। इसमें जनधन खाते की बड़ी भूमिका है। देश में अड़तालीस दशमलव सत्ताईस करोड़ जनधन खाता खोला गया है, जिसमें सीधे लाभुक को योजनाओं का लाभ मिल रहा है। राजनीतिक जानकारों की माने तो आगामी 2024 के लोकसभा चुनाव को देखते हुए भाजपा ने अपने सभी कार्यकर्ताओं को सक्रिय करने का मास्टर प्लान तैयार किया है। मोदी सरकार ने 9 साल पूरे होने के अवसर पर पार्टी का एक महीने तक अलग-अलग कार्यक्रम कर रही है। इसमें जिले में 1000 गैर राजनीतिक प्रभावशाली लोगों से संपर्क साध कर उन्हें सरकार की योजनाओं के बारे में बताना है और उनकी राय लेनी है। इसके साथ ही पार्टी के निष्क्रिय कार्यकर्ताओं की भी सुध ली जाएगी। इस संबंध में नंदकिशोर यादव ने भाजपा के जिला पदाधिकारियों के साथ बैठक कर रणनीति बनाई। आपको बता दें कि BJP अपने पुराने साथियों के सहारे सभा चुनाव में विपक्षी पार्टियों को पटकना चाहती है।
Lok.